नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ncert classes Tonk में। आज के इस वीडियो में हम since और for का प्रयोग जानेंगे। Since का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, किससे पहले किया जाता है, ये दोनों preposition के रूप में प्रयोग करते हैं, जो perfect continuous tense में प्रयोग करते हैं, जिसे perfect tense में since का जो प्रयोग होता है perfect tense में होता है। और इसके अलावा for का जो प्रयोग होता है वो भी इसी tense के अंदर होता है। तो पहले हम जानते हैं since के प्रयोग के बारे में। तो since का जो प्रयोग है वह perfect tense में होता है और since का प्रयोग पॉइंट ऑफ टाइम, एक समय का बिंदु, समय के बिंदु, पॉइंट ऑफ टाइम जिसको हम निश्चित समय भी कहते हैं, निश्चित समय से पहले से के अर्थ में किया जाता है। निश्चित समय से पहले किसके अर्थ में? से के अर्थ में किया जाता है since का प्रयोग। तो यहाँ पर जो since का प्रयोग करते हैं वो करेंगे हम छह o'clock, six o'clock, last night, last Monday, morning, evening, Sunday, किसी भी दिन का नाम, जनवरी, किसी भी मंथ का नाम, 2004, किसी भी ईयर का बारे में अगर हमें जानकारी होती है तो वहां पर हम प्रयोग करते हैं since का। जिस तरह से हम लेंगे किसी भी डे का नाम आ जाता है संडे, या फिर किसी भी मंथ का नाम आ जाता है जुलाई, किसी भी सन का नाम आ जाता है 2006, और कोई भी टाइम, दिन का कोई भी समय आ जाता है, जैसे शाम का टाइम है इवनिंग, उसके अलावा नाइट टाइम ले लेते हैं फाइव ओ क्लॉक। तो ये जो टाइम दिया गया है ये क्या है, निश्चित बिंदु है, और इन सभी निश्चित बिंदु वाले जो समय होता है उनसे पहले प्रयोग किया जाता है since का। इनसे पहले since का प्रयोग करेंगे सभी से पहले। ये एक निश्चित समय है और समय के इन एक बिंदु है। Since Sunday, since July, since 2006, since evening और since फाइव ओ क्लॉक। घड़ी के समय से पहले, दिन के किसी भी भाग, सुबह शाम, दिन या फिर रात से पहले, किसी भी सन के नाम से पहले, किसी भी महीने के नाम से पहले और किसी भी दिन के नाम से पहले, यहां पर हम प्रयोग करते हैं since का। किसी भी दिन का नाम, महीना, सन, सुबह, शाम, रात, पांच बजे, महीने का नाम, सन का नाम, सुबह, शाम, रात और पांच बजे आदि से पहले क्या करते हैं, से के अर्थ में since का प्रयोग किया जाता है। तो ये हमने पढ़ा है since का प्रयोग। और अब हम पढ़ेंगे for का प्रयोग कहाँ किया जाता है, किससे पहले किया जाता है। For का प्रयोग Preposition के रूप में करते हैं। फॉर का प्रयोग भी perfect tense में किया जाता है और फॉर का जो प्रयोग होता है ये समय की अवधि के लिए, समय की अवधि होती है उससे पहले से के अर्थ में किया जाता है, के लिए के अर्थ में किया जाता है और कीमत के लिए किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर उदाहरण जो है वह है दो दिन। दो दिन से पहले हम फॉर का प्रयोग करेंगे, दो घंटे, कुछ समय, दो साल, दो महीने। ठीक है, यहाँ पर जो फॉर का प्रयोग किया गया है ये किया जाता है इन सबसे पहले दो दिन, दो घंटे, कुछ समय, दो साल, दो महीने, ये समय की अवधि को दर्शाती है, इसलिए यहाँ पर प्रयोग करते हैं किसका, फॉर का। अब यहाँ कुछ उदाहरण है, इनसे पहले हम फॉर का प्रयोग करेंगे। मेरे लिए, तो यहाँ आएगा फॉर मी, मेरे लिए। तो मेरे लिए मतलब के लिए के अर्थ में प्रयोग करते हैं। पांच रुपए में, for five rupees, two hours, for two hours, two days, for two days, a long time, एक लंबे समय की जो अवधि है इसके पहले भी किसका प्रयोग करेंगे, फॉर का प्रयोग। सम टाइम, सम टाइम भी एक समय की अवधि है, इससे पहले भी फॉर का प्रयोग। टू इयर्स, ये भी एक समय की अवधि है, दो साल। और टू मंथ्स, ये भी एक समय की अवधि है। तो इन समय की अवधि से पहले किसका प्रयोग किया जाता है, समय की अवधि से पहले किया जाता है फॉर का प्रयोग। अब कुछ उदाहरणों से हम जानेंगे, कुछ सेंटेंस हम लेंगे, उनसे since और फॉर का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर हमने कुछ उदाहरण लिखे हैं, उनसे पहले since और फॉर का प्रयोग हम करेंगे। तो since का प्रयोग हम निश्चित समय के लिए और फॉर का प्रयोग समय की अवधि के लिए। तो लास्ट नाइट, लास्ट नाइट क्या है, एक लास्ट नाइट एक निश्चित समय, तो लास्ट नाइट से पहले किसका प्रयोग होगा, since का प्रयोग। मंडे, मंडे एक दिन का नाम है, तो दिन के नाम से पहले किसका प्रयोग होता है, since का। तो मंडे से पहले किसका प्रयोग होगा, since का। मॉर्निंग, मॉर्निंग एक निश्चित समय होता है, तो निश्चित समय से पहले किसका प्रयोग होगा, since का। जुलाई, जुलाई माह का नाम है, महीने का नाम है, तो इससे पहले भी किसका प्रयोग होगा, since का। 2004 एक सन का नाम है, तो 2004 से भी पहले किसका प्रयोग होगा, 2004 से पहले होगा since का। Two hours, two hours, two hours एक समय की अवधि है। टू आवर्स दो घंटे क्या है, समय की अवधि है, तो समय की अवधि से पहले किसका प्रयोग किया जाता है, समय की अवधि से पहले किया जाता है फॉर का प्रयोग। सम टाइम, कुछ समय, कुछ समय की जो अवधि होती है इससे पहले भी किसका प्रयोग किया जाएगा, फॉर का। फाइव इयर्स, पांच साल की एक समय की अवधि होती है, तो इससे पहले भी किसका प्रयोग किया जाएगा, फॉर का। टू मंथ्स, दो महीने, ये भी एक समय की अवधि है, तो इससे पहले भी किसका प्रयोग किया जाएगा, फॉर का। और ए लॉन्ग टाइम, एक लॉन्ग, एक लंबा समय, इससे पहले भी ये भी क्या समय की अवधि है, तो इससे पहले भी किसका प्रयोग किया जाएगा, फॉर का। यहां पर के लिए के अर्थ में सी कुक्ड फूड, उसने खाना बनाया, मी यानी मेरे लिए, तो मेरे लिए के लिए के अर्थ में किसका प्रयोग करेंगे, फॉर का। तो उसने मेरे लिए खाना भोजन पकाया या खाना बनाया। I bought this pen, I bought this pen, मैंने यह पेन खरीदा। फॉर फाइव रुपीज, पांच रुपए में, मैंने ये पेन पांच रुपए में खरीदा। तो इस तरह से हम since और for का प्रयोग करते हैं, जो preposition के साथ में preposition के रूप में प्रयोग करते हैं, और इनका प्रयोग tense में भी, perfect tense में, perfect continuous tense में प्रयोग किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हमने पढ़ा है since और for का प्रयोग विथ एग्जाम्पल। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब।